आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। युवा इंटर्न कार्यक्रम में कल मुख्यमंत्री प्रदेश से करीब पांच हजार युवाओं से करेंगे संवाद। लाडली बहना योजना के आवेदन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस से लेना प्रारंभ किए जाएंगे। प्रदेश में फिर शुरू हुई कड़ाके की ठंड, ज्यादातर शहरों में पारा तीन से पांच डिग्री तक गिरा। और मध्यप्रदेश की टीम रणजी ट्रॉफी के सेमीफाइनल में पहुंची। खेलो INDIA में भी प्रदेश के खिलाड़ियों का दबदबा। अब समाचार विस्तार से। राजधानी भोपाल में कल युवा इंटर्न कार्यक्रम मुख्यमंत्री जन सेवा मित्र का आयोजन किया जा रहा है। ये कार्यक्रम नेहरू नगर पुलिस मैदान में होगा। कार्यक्रम में पूरे राज्य से करीब पांच हजार युवा शामिल होंगे। इन युवाओं को इसी माह से छह माह के लिए युवा इंटर्नशिप प्रोग्राम में कार्य करना है, जिसमें वे सुशासन के गुण सीख सकेंगे। मुख्यमंत्री जन सेवा मित्र के नाम से शुरू की गई इस महत्वाकांक्षी योजना को देश ही नहीं बल्कि दुनिया की इकलौती और अभिनव योजना कहा जा रहा है। इस युवा संगम में हार्वर्ड से लेकर यूनिसेफ जैसी संस्थाएं शामिल होकर युवाओं को मार्गदर्शित करने वाली हैं। मुख्यमंत्री इन युवाओं से सीधी चर्चा करेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि बहनों के लिए शुरू की जा रही लाडली बहना योजना के आवेदन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस से लेने प्रारंभ किए जाएंगे। योजना में गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार की महिलाओं को प्रति माह एक एक हजार रूपये की राशि उनके खातों में अंतरित की जाएगी। हितग्राहियों को चिन्हित करने के लिए गांव गांव और वार्डो में जाकर आवेदन भरवाए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने महिलाओं से आह्वान किया है कि वे योजना में मिलने वाली राशि का उपयोग परिवार को मजबूत बनाने में करें। मुख्यमंत्री श्री चौहान आज विदिशा में मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान में भोपाल, सागर और उज्जैन संभाग के चौबीस लाख चौरानवे हजार से अधिक हितग्राहियों को स्वीकृति पत्र का वितरण कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने प्रदेश के तिहत्तर लाख किसानों के खातों में मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना की राशि एक हजार चार सौ पैंसठ करोड़ रूपये जमा किए। साथ ही अस्सी करोड़ पंचानवे लाख रूपये से अधिक के विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया। कन्या पूजन के साथ कार्यक्रम की शुरुआत हुई। नए साल के पहले माह में मध्यप्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने बिजली आपूर्ति के क्षेत्र में रिकॉर्ड स्थापित किया है। कंपनी के प्रबंध निदेशक अमित तोमर ने बताया कि मालवा निमाड़ क्षेत्र के पंद्रह जिलों में ग्यारह जनवरी को करीब छह हजार आठ सौ मेगावाट की बिजली आपूर्ति की गई, जो कंपनी के इतिहास में सर्वाधिक है। इसके अलावा जनवरी में मालवा निमाड़ में कुल तीन सौ पच्चीस करोड़ चालीस लाख यूनिट बिजली की ऐतिहासिक आपूर्ति की गई है, जो सामान्य से अठारह प्रतिशत अधिक है।
मंदसौर में गांधी सागर फ्लोटिंग फेस्टिवल की रौनक देखते ही बन रही है। भव्य उद्घाटन के बाद रोमांच प्रेमियों के लिए कई तरह की गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। इस बीच फेस्टिवल के दूसरे दिन फीडलर्स ग्रीन और सौरो मॉर्निंग बैंड ने भी संगीत के खूबसूरत रंग बिखेरे। दोनों बैंड्स ने अपनी शानदार प्रस्तुतियों से सबका मन मोह लिया। वहीं tourist hot air balloon, boating और पैराशूट का विशेष तौर पर लुत्फ उठाते नजर आ रहे हैं। इंदौर में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर गेहूँ खरीदी के लिए छह फरवरी से अट्ठाईस फरवरी तक किसानों का निःशुल्क पंजीयन किया जाएगा। इसके लिए जिले भर में इकसठ पंजीयन केन्द्र बनाए गए हैं। ये पंजीयन केन्द्र ग्राम पंचायत, तहसील और जनपद पंचायतों में स्थापित किए गए हैं। गेहूँ विक्रय के लिए किसान मोबाइल के माध्यम से पंजीयन कर सकते हैं। इसके अलावा MP ऑनलाइन कियोस्क, लोक सेवा केन्द्र और साइबर कैफे पर भी निर्धारित शुल्क देकर पंजीयन करवाया जा सकेगा। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। नदी क्रूज गंगा विलास अपनी पचास दिवसीय लंबी यात्रा पर आज बांग्लादेश पहुँचने वाला है। नदी क्रूज बांग्लादेश में अपने दो सप्ताह की यात्रा के दौरान ऐतिहासिक महत्व के स्थानों से होकर गुजरेगा। ढाका में प्रसार भारती के विशेष संवाददाता से बातचीत करते हुए उच्चायुक्त प्रणय वर्मा ने नदी क्रूज को ऐतिहासिक अवसर बताते हुए कहा कि इसने दोनों देशों की नदी प्रणाली की शक्ति से दुनिया को अवगत कराया है। लोकसभा और राज्यसभा की कार्यवाही आज दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। अदानी समूह से संबंधित हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट और अन्य मुद्दों पर विपक्ष दलों के हंगामे के कारण आज दूसरे दिन भी संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही बाधित रही। उत्तराखंड में चारधाम यात्रा के लिए तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। सात फरवरी को ऋषिकेश में होने वाली बैठक में यात्रा की अंतिम तैयारी की जाएगी। बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति के अध्यक्ष अजेंद्र अजय ने कहा है कि इस यात्रा का प्रबंधन सुचारू रूप से किया जाएगा। यात्रा बाईस अप्रैल से शुरू होगी। प्रदेश में तेज ठंड का दौर एक बार फिर से शुरू हो गया है। प्रदेश के ज्यादातर शहरों में पारे में तीन से पांच डिग्री तक की गिरावट आई है। कई जगहों पर फसल, पेड़ पौधों पर ओस की बूंदें जम गई। वहीं हिल स्टेशन पचमढ़ी, नौगांव और खजुराहो में सबसे ज्यादा ठंड रिकॉर्ड की गई। ऐसा ही मौसम अगले कुछ दिन तक रह सकता है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि पहाड़ों पर हुई बर्फबारी के बाद वहाँ से यहाँ बर्फीली हवा आ रही है। इस कारण ठंड का असर भी बढ़ गया है। मौजूदा चैंपियन मध्यप्रदेश की रणजी क्रिकेट टीम लगातार दूसरे खिताब के करीब पहुँच गई है। क्वार्टर फाइनल में उसने आज आंध्र को रोमांचक मुकाबले में पाँच विकेट से पराजित कर सेमीफाइनल में प्रवेश किया। होलकर स्टेडियम में खेले गए इस क्वार्टर फाइनल मुकाबले में आज चौथे दिन मध्यप्रदेश ने आंध्र से मिले 245 रन के लक्ष्य को पाँच विकेट खोकर हासिल कर लिया। सेमीफाइनल मुकाबला आठ फरवरी से खेला जाएगा, जिसमें मध्यप्रदेश की भिड़ंत बंगाल की टीम से होगी।
खेलो INDIA यूथ गेम्स में मध्यप्रदेश के खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन जारी है। प्रदेश को अब तक बारह स्वर्ण सहित कुल बीस पदक मिल चुके हैं। इनमें सात रजत और एक कांस्य पदक शामिल है। पदक तालिका में महाराष्ट्र पहले, मध्यप्रदेश दूसरे और हरियाणा तीसरे स्थान पर है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। खजुराहो में शास्त्रीय नृत्यों का विश्व प्रसिद्ध खजुराहो डांस फेस्टिवल इस बार 20 से 26 फरवरी तक आयोजित किया जाएगा। खंडवा में गुर्जर आराध्य भगवान देवनारायण के जन्मोत्सव पर सर्व गुर्जर समाज द्वारा शोभा यात्रा निकाली जाएगी। शिवपुरी जिले में संत रविदास जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय आयुष मिशन योजना के अंतर्गत आयुष विभाग द्वारा जिला स्तरीय आयुष मेले का आयोजन पांच फरवरी को मंगलम भवन में आयोजित किया जाएगा। श्योपुर जिले में पैंतालीस इंटर्न्स का चयन मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप कार्यक्रम में किया गया है। इन सभी को आज कलेक्टर शिवम वर्मा द्वारा हरी झंडी दिखाकर भोपाल के लिए रवाना किया गया। बैतूल जिले के सभी गांवों और शहरी क्षेत्र के वार्डो में पांच फरवरी से आठ मार्च तक विकास यात्राओं का आयोजन किया जाएगा। इन यात्राओं में विभिन्न विकास कार्यों के लोकार्पण और शिलान्यास होंगे। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। युवा इंटर्न कार्यक्रम में कल मुख्यमंत्री प्रदेश से करीब पांच हजार युवाओं से करेंगे संवाद। लाडली बहना योजना के आवेदन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस से लेना प्रारंभ किए जाएंगे। प्रदेश में फिर शुरू हुई कड़ाके की ठंड, ज्यादातर शहरों में पारा तीस से पांच डिग्री तक गिरा। और मध्यप्रदेश की टीम रणजी ट्रॉफी के सेमीफाइनल में पहुंची। खेलो INDIA में भी प्रदेश के खिलाड़ियों का दबदबा। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।